दिपावली से दो दिन पहले धंतीरस का त्योहार मनाया जाता है धंतीरस पर खरिदारी करना बहुत शुब माना जाता है इससे माता लक्ष्मी और धन के देफता कुबेर बेहद प्रसन होते हैं लेकिन खरिदारी के दौरान कुछ ऐसी बातों का खास ध्यान रखना चाहिए परना माता लक्ष्मी और धन के देफता कुबेर नाराज हो सकती है इससे घर में कंगाली भीचा सकती है कुछे दिनों में धंतीरस का त्योहार आने वाला है ऐसे में हम आपको ये खास बाते बताने वाले हैं पूरी जानकारी के लिए लोकलिटी ने देवगर के प्रसिद जोतिशाचार्य पंडित नंद किशोर मुद्गल से खास बातचीत की है धन तेरस के दिन लोग वस्तुएं खरिदना सुभ मानते हैं लेकिन कभी-कभी वस्तुएं खरिदने में लोग गलती करते हैं कई जो नहीं खरिदना चाहिए वह भी खरिद लेते हैं कई लोग धनतेरस के दिन नए व्यापार की शुरुवात करते हैं तो कई लोग धनतेरस के दिन नए गाड़ी या घर खरिदते हैं धनतेरस के दिन सबसे ज्यादा शुभ होता है सोना चांदी और बरतन की खरिदारी करना लेकिन आपको कुछ चीजों का खास द्यान रखना चाहिए आईए हम आपको इस वीडियो में बताते हैं जोतिश अचारे बताते हैं कि धन्तिरस के दिन अगर आप बाज़ार से कुछ खरेदारी करने जाते हैं तो भूलकर भी कोई काला वस्त्र या काली वस्तूइं ना खरीदे इससे घर में नकरात्मक असर पड़ सकता है धन्तिरस के दिन सबसे ज्यादा बर्तन की बिक्री होती है पर ध्यान रखे की लोहा अलिमीनियम के बर्तन भूलकर भी ना खरीदे धन्तिरस के दिन काच उसे बनी कोई भी वस्तूखरीदना शुब नहीं माना जाता इससे माता लक्षमी नाराज हो सकती है और घर पर खराब असर पड़ सकता है इससे घर में कंगाली भी चा सकती है धन्तिरस के दिन प्लास्टिक की वस्तूएं खरीद कर घर में नहीं लानी चाहिए घर पर वास्तूदोश का असर पड़ सकता है धन और सुक सम्रिद्धी में विरिद्धी के बजाए जातक को नुकसान हो सकता है तेरस के दिन आप यह निश्चिद याद रखें की काला वस्तू कभी नहीं खर दें काला वस्तू उस दिन जदी खरीते हैं तो आपको धन धान्य शम्रिद्धी के बदले धन्धान्य की आनी भी हो सकती है क्या है काला वस्त्र कभी नहीं खर दें अल्मोनियम का बर्तन कभी नहीं खर दें और कांच से बनी हुई कोई भी बर्तन खरिदना मना रहता है पोसिस करें लोहा भी आप नो खर दें लोहा भी खर दें भानिकारक है एवं प्लास्टिक की वस्तूएं यहाँ धन्तेरस को इतनी वस्तूएं छोड़ करकी ही आप भी देंगे और उसका पुजा करेंगे तो आपको मिसेश रूप से आर्थिक लाव होगा ऐसे में आज किस वीडियो में आपने जाना कि धन्तेरस के दिन किन चीजों की खरेदारी नहीं करनी चाहिए आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसी ही खबरों के लिए देखते रहे लोकले टीन